नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UMANG ACADEMY A to Z में। जी हाँ दोस्तों, बात करें पर्यावरण अध्ययन की, practice set नंबर फाइव है और सही जवाब जो दिए हैं, जो practice set नंबर फोर में जो सही जवाब दिए थे वो लक्ष्मी पड़वार और प्रियंका शर्मा का, दो लोगों ने इसके सही जवाब दिए थे, जो कि रॉबर्ट ब्राउन इसका सही जवाब था। इस practice set में मैंने वो क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो कि CTET, MPTET, UPTET, KVS, REET, Chhattisgarh TET, जो भी स्टेट टेट होते हैं या फिर केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, उन सभी में पूछे गए हैं। पिछले वर्ष में जो अभी तक प्रश्न पूछे गए वो सब इसमें इंक्लूड किए हैं। कुल पंद्रह क्वेश्चन होंगे इस practice set में। पंद्रह क्वेश्चन में से आपके कितने सही होते हैं वो आप मुझे कमेंट कमेंट करके बताइए। और कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे तो वो जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है उसका आप जवाब दीजिए, जिसका भी सही जवाब होगा उसका जवाब है वो पिन कर दिया जाएगा, जो कि सबसे पहले आपको शो होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में। तो देखते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा, किस प्रकार से आपको हल करना है। एक नया topic है पर्यावरणीय भूगोल, यहाँ पर आप देख रहे हैं स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल, इसमें ज़्यादातर देखेंगे आप जो सौरमंडल से संबंधित क्वेश्चन इस वीडियो में मिलेंगे आपको। यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन दिया है, ध्रुव तारा कहा जाता है। ध्रुव तारा कहा जाता है किसे कहा जाता है? उत्तरी तारे को, दक्षिणी तारे को, पूर्वी तारे को या फिर पश्चिमी तारे को। तो जो ध्रुव तारा कहा जाता है वो कहा जाता है उत्तरी तारे को। अब क्यों कहा जाता है? जो ध्रुव तारा है, जो उत्तरी तारा है, जो तारा हमेशा उत्तर दिशा में चमकता रहता है तथा ध्रुव उत्तरी ध्रुव के ठीक ऊपर, जैसे कि यदि आप देखेंगे पृथ्वी कुछ इस प्रकार से अंडाकार होती है, ये उत्तर ध्रुव मान लो, ये दक्षिण ध्रुव मान लो, ये जो होता है हमेशा ये तारा इधर उत्तर उत्तर ध्रुव उत्तरी ध्रुव में स्थित रहता है, इसलिए हमेशा उत्तर में ही चमकता रहता है, इसलिए इसको क्या है ध्रुव तारा कहा जाता है और उत्तर उत्तरी तारे को कहा जाता है ध्रुव तारा। और इसके लिए एक चीज़ और है कि जो ध्रुव तारा है ये मत्स्य तारा समूह का एक भाग है या फिर मत्स्य तारा समूह में काय में ध्रुव तारा जो है वो काय में आता है मत्स्य। आप याद रखिए मत्स्य, मत्स्य आता है, जैसे मछली होता है ना मत्स्य, मत्स्य वाला, मत्स्य वाला जो जैसे कि मछली वाला जो समूह सब मत्स्य, जैसे मत्स्य जो है मत्स्य, मत्स्य समूह के अंतर्गत ये इसको आता है। तो दो प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है। पहले तो ध्रुव तारा किसे कहा जाता है तो उत्तरी तारे को कहा जाता है। उत्तरी तारा किस समूह में आता है तो मत्स्य समूह में आता है। ये इससे क्वेश्चन पूछा गया अभी तक, इसके अलावा नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? जो टाइटन है, टाइटन एक उपग्रह है, किस ग्रह का है? वरुण ग्रह का है, बुध ग्रह का, शनि ग्रह का या फिर शुक्र ग्रह का? जो टाइटन है, टाइटन जो है वो उपग्रह है कौन का? शनि का। शनि जो है एक वलयाकार आकृति का ग्रह है, जिसका जो टाइटन है वो सबसे बड़ा उपग्रह है शनि ग्रह का। ठीक है, इसकी बात करूँ शनि की, तो शनि के और भी उपग्रह जैसे मीमांसा है एंड एनसील्ड है, टेथिस है और, और हाइपर यानी कि एपापेट्स भी है। फोबो, फोबो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, फोबो किसका है और टाइटन, ये दोनों बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ये शनि के उपग्रह हैं, एक तो टाइटन और एक भी फोबो है, ठीक है, शनि के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है। तीसरा क्या है, सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? सूर्य के निकटतम सबसे ग्रह कौन सा है? मंगल, पृथ्वी, शुक्र, बुध। तो इसका जो क्रम है बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। कैसे याद रखोगे? तो इसके लिए इंग्लिश में अभी मैं जैसे ही ये कक्षा छः की साइंस में दिया हुआ है, पर्यावरण में दिया हुआ है, हमारा सौरमंडल दिया हुआ है, उसमें आपको ट्रिक बताने वाला हूँ मैं कि बिल्कुल आप बिल्कुल आसानी से याद कर लेंगे कि जो भी ग्रह हैं उनको क्या कहा जाता है और सबसे नज़दीक कौन है, सबसे दूर कौन सा है, ठीक है। तो वैसे सबसे नज़दीक की बात पूछी गई, सबसे निकटतम ग्रह जो है, ग्रह जो है वो है बुध, ठीक है। तो बुध सबसे नज़दीक कौन सा है? सबसे नज़दीक है बुध। बुध के बाद में कौन सा है? बुध के बाद में है शुक्र। शुक्र के बाद में कौन सा है? शुक्र के बाद में आता है अपना पृथ्वी, ठीक है। पृथ्वी के बाद में जो आता है वो कौन सा आता है? मंगल। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल और इसके बाद बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। अरुण, अरुण और वरुण, ऐसे याद रखना कि पहले आएगा के बाद पहले आएगा, इसके बाद में आएगा, उसके पहले आपको क्या करना है? बृहस्पति और शनि। तो बृहस्पति और शनि, तो पहले क्या आएगा? बा आएगा, बृहस्पति और शनि। अब इसको अल्फाबेटिकली आप याद रखें तो बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण, ठीक है। ये चार लास्ट के, इसको बाह्य ग्रह भी कहा जाता है। और आंतरिक ग्रह की बात करो तो इनको आंतरिक ग्रह कहा जाता है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये चार आप याद कर लो तो लास्ट के चार आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा है? दूसरा, वो चौथा है बुध ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें क्या है क्वेश्चन, दक्षिण गोलार्ध का सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? दक्षिणी गोलार्ध का, ठीक है। दक्षिणी गोलार्ध पृथ्वी की बात करूँ तो पृथ्वी में दक्षिण जे, जे होगा क्या है, ये दक्षिण साइड होगा जाएगा, ठीक है। दक्षिणी ध्रुव जे, जे दक्षिणी ध्रुव होगा। दक्षिणी गोलार्ध का जो है सबसे लंबा दिन, सबसे लंबा दिन कौन सा होगा? इक्कीस मार्च को, इक्कीस जून को, तेईस सितंबर को या फिर बाईस दिसंबर को। तो दक्षिणी गोलार्ध का जो सबसे लंबा दिन होता है वो होता है बाईस दिसंबर को। अब आप लोगों की एक, एक क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में कमेंट करने के लिए, दक्षिणी गोलार्ध, गोलार्ध का सबसे लंबा दिन तो आपको पता चल गया कि बाईस दिसंबर होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर यदि दक्षिण की जगह मैं क्या कर दूँ, उत्तर कर दूँ, ठीक है, उत्तर कर दूँ, तो उत्तरी गोलार्ध का जो सबसे लंबा दिन होगा वो कौन सा होगा, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और जिस भी कैंडिडेट का कमेंट सही होगा वो मैं पिन कर दूंगा, तो सबसे पहले वीडियो के ऑप्शन वीडियो में दिखेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा क्वेश्चन क्या है। पांचवा क्वेश्चन, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? यदि भारत की बात करें तो कृषि प्रधान देश है, पचहत्तर परसेंट लोग ग्रामीण में रहते हैं, सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग जो हैं वो शहरों में रहते हैं, ज़्यादातर लोग हैं सेवेंटी फाइव परसेंट, अस्सी परसेंट जो आबादी है वो पूरा का पूरा कृषि पर निर्भर करती है, सेवेंटी फाइव परसेंट। साठ परसेंट तो ऐसे होते हैं जो कि पूरे तरीके से कृषि पर ही डिपेंड होते हैं, ठीक है। तो इसको मुख्य रूप से कृषि को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से तत्व होते हैं? तापमान, आर्द्रता, पवन या फिर वृष्टि। वैसे तो सभी प्रभावित करते हैं, लेकिन मुख्य रूप से सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है जो कि बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है? तो इसका सही जवाब कौन सा? वृष्टि। वृष्टि जो है बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है भारत में कृषि के लिए, इसलिए सही जवाब है इसका the number वृष्टि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छठवां क्वेश्चन, पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो 180 डिग्री प्रीडियम यमोत्तर पर खींची गई है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, कर्क रेखा, विषुवत रेखा या फिर प्रधान यमोत्तर रेखा। अभी इसके ऊपर भी एक वीडियो बहुत ज़रूरी है जो कि बनना है और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताऊंगा, कॉन्सेप्ट पूरा आपका क्लियर हो जाएगा कौन सी अंतर्राष्ट्रीय तिथि होता है, कौन सी होती है अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा। तो इसका सही जवाब कौन सा? इसका है पहला, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। और ये रेखा जो होती है कैसी होती है? काल्पनिक होती है। यदि पृथ्वी की बात करूँ मैं तो ये इस प्रकार से होता है और एक रेखाएं जो होती हैं, कुछ रेखाएं ऐसी खींची होती हैं, ऐसी खींची होती है, लंबाई की ऐसी खींची होती है, ठीक है। और ये जो रेखा होती है, ये जो रेखा होती है, ये जो रेखा होगी बिल्कुल पीछे साइड, जो ये रेखा होती है इसके पीछे वाली जो रेखा होती है वही होती है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। ये जो ऊपर रेखा होती है ये होती है अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा होती है। और जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा होती है क्या करती है? पृथ्वी को पूर्वी और उत्तरी, पूर्वी और पश्चिमी, पूर्वी भाग में और पश्चिमी भाग में डिवाइड करती है। जैसे कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये पश्चिमी हो जाएगा, ये हो जाएगा पूर्वी, दो भागों में डिवाइड करती। वो कौन सी रेखा है? तो वो काल्पनिक रेखा है। कौन सी रेखा? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, ठीक है। ये जो 180 डिग्री पे बनाई जाती है रेखा, यही उत्तरी और पश्चिमी दो भागों में विभाजित करती है, या फिर उत्तरी भाग और पश्चिमी भाग में डिवाइड करती है पूरी पृथ्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन, टूटता तारा या उल्का है क्या है? एक समान गति से चलने वाला तारा, एक चमकता पिंड जो वायुमंडल में एक समान गति से चलता है, एक तारा जिसके एक सिरे पर पूंछ होती है, उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। टूटता तारा या उल्का जो है वो एक प्रकार से उल्काभ है जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ता है। कई बार आपने देखता देखा होगा, रात में गौर किया होगा कि तारा टूट रहा है, वो तारा नहीं टूटता, वो टूटता तारा ही इसीलिए कहा जाता है कि वो एक प्रकार के क्या होते हैं, उल्काभ होते हैं, जो कि जैसे ही पृथ्वी के उसमें आते हैं, पृथ्वी के वायुमंडल में आते हैं, वैसे ही उसमें आग पकड़ लेते हैं, इसी कारण वो दिखाई देने लगते हैं। यदि वो आग ना पकड़ेंगे ना तो पता ही नहीं चलेगा कि तारा भी टूटा है या फिर कुछ उल्का भी आए हुए हैं। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ आठवां क्वेश्चन, एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी सूर्य से दूरी पर, त्रिज्या पर, घनत्व पर, पृष्ठीय ताप पर। तो जो नक्षत्र होता है, कोई से भी नक्षत्र की बात करें तो उसका किस पर निर्भर करता है, उसका रंग निर्भर करता है किस पर, पृष्ठीय ताप पर। जिस प्रकार से उसका ताप होगा, जितना अधिक ताप होगा उतनी अधिक उसका गहरा रंग होगा। नीला रंग सर्वाधिक ताप को इंगित करता है, जब पीला रंग सबसे कम ताप को। यदि किसी भी नक्षत्र का पीला रंग है तो इसका मतलब है कि उसमें जो ताप है वो बहुत ही कम है, बहुत ही नाममात्र का कम है, ठीक है। और यदि बात करूँ ला नीले रंग की, यदि रंग कैसा है, नीला है, नीला है तो वो ताप जो है बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। नीला रंग यदि है तो ताप कैसा हो जाएगा, बहुत अधिक हो जाएगा ताप। यदि ताप की बात कर लीजिए, यदि पीला है तो पीले में ताप बहुत कम मात्रा में होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको याद रखिए, कौन सा है, पृष्ठीय ताप, इसका सही जवाब होगा। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी पृष्ठीय ताप पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह है, पृथ्वी की जुड़वा बहन, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह, पृथ्वी की जुड़वा बहन, बहुत सारे नाम से इसको जाना, सुबह का तारा भी कहते हैं इसको, शाम का तारा। इसके देखो एक तो ये नाम है कि जुड़वा, ठीक है, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहा जाता है, जुड़वा बहन भी कह सकते हैं, पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कह सकते हैं, और सुबह का तारा भी कह सकते हैं, कौन सा, सुबह का तारा, और शाम का तारा भी कह सकते हैं। चार नामों से इसको जाना जाता है, ठीक है। तो इस ग्रह को कौन सा नाम दिया गया है, वो है शुक्र। शुक्र ग्रह जो है इसको पृथ्वी का जुड़वा भी कहा जाता है, क्योंकि आकार में और इसका जो साइज है वो लगभग लगभग मिलता जुलता है पृथ्वी से, इसीलिए इसको जुड़वा ग्रह कहा जाता है। इसको याद रखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो ग्रह है बहुत ही नज़दीक, पृथ्वी के नज़दीक है, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है, जुड़ जुड़वा बहन भी कहा जाता है, सुबह का तारा, शाम का तारा भी कहा जाता है। और इसमें यह क्या है, सौरमंडल का सूर्य से दूसरे नंबर का ग्रह होता है। यदि सूर्य से यहाँ पे सूर्य है, इसके बाद में यहाँ पर बुध मिलेगा आपको, इसके बाद में कौन सा मिलेगा, शुक्र मिलेगा, फिर मिलेगा आपको क्या, फिर आपको मिलेगा अपना पृथ्वी मिलेगा, ठीक है। तो शुक्र ग्रह जो है उसको पृथ्वी की बहन, सुबह का तारा, शाम का तारा या फिर पृथ्वी का जुड़वा भी कहा जाता है। इसको याद रखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, कई एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दसवां क्वेश्चन है, दिन और रात होने का प्रमुख कारण है। दिन और रात होते हैं, आप बहुत सारे बच्चे हैं अच्छी तरीके से जानते हैं क्यों होते हैं। दिन और रात होने का प्रमुख कारण है सूर्य का अपनी धुरी पर घूमना, चंद्रमा का अपनी धुरी पर घूमना, पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना, या फिर उपरोक्त सभी। तो जो दिन और रात होते हैं उसकी वजह है पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना। जैसे कि ये पृथ्वी है, यदि ये पृथ्वी है तो ये अपनी धुरी पर ऐसे इस प्रकार से ऐसे घूमती रहती है कि नहीं, इस प्रकार से इसका जो राउंड होता है जो ऐसे ऐसे राउंड होता रहता है, ठीक है। एक राउंड इसका होता है, वो कौ, कौन सा होता है, एक तो धुरी पर घूमती है उसको क्या बोलते हैं, घूर्णन बोलते हैं। एक होता है परिक्रमा। जैसे कि ये सूर्य है तो इसका परिक्रमा करेगी ऐसे, जैसे कि आपने देखा वो लड्डू घूमता है, उसी प्रकार से जैसे ये पृथ्वी है, ठीक है, तो ये यहाँ पर अपने अक्ष पर तो घूमती रहती, लेकिन साथ ही साथ में यहाँ पर भी ऐसे ऐसे पहुँच जाती है, पूरा चक्कर लगाती है। यदि सूर्य की बात करिए, सूर्य है इसके चारों ओर इसका चक्कर लगाती है सूर्य, तो वो क्या होती है, बहुत ही परिक्रमण गति, और जो घूर्णन गति होती है उसके कारण दिन और रात होते हैं। उसको कह सकते हैं पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमना या फिर घूमना, या तो छोटा बड़ा या मात्रा गलत लगा दी, ठीक है। पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना जो होता है मुख्य रूप से डिपेंड करता है दिन और रात होने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन, चंद्र ग्रहण होता है जब, चंद्र ग्रहण कब होता है?
जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच होती है, या फिर चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य के बीच होता है, सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच होता है, या फिर सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा सीधी रेखा में होते हैं। तो चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। एक बार यदि आपको क्लियर हो गया तो फिर आपको कभी नहीं भूलेगा, और यदि एक बार क्लियर नहीं हुआ तो आप कितना भी पढ़ लो वो आपको हमेशा डाउट बना ही रहता है। तो बड़े अच्छे तरीके से आपको याद करना है। तो जैसे कि यदि बात करूँ जे क्या है, पृथ्वी, जे पृथ्वी है, ठीक है, जे पृथ्वी है और जे सूर्य है और ये क्या है, जे है चंद्रमा, ये जो है जे क्या है, चंद्रमा है, ठीक है। तो जब सूर्य की रोशनी यहाँ पर पड़ेगी, पृथ्वी पर आएगी, ठीक है, तो यहाँ से अंधेरा जो होगा ये यहाँ पर ये चंद्रमा दिखाई नहीं देगा, क्योंकि चंद्रमा की खुद की रोशनी तो है नहीं है, वो तो सूर्य से ही रोशनी लेती है, तो चंद्रमा क्या है, चंद्रमा को छाया दिखाई देगी। तो जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, जब पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी, तब क्या होता है, तब जो होता है वो कौन सा होता है, चंद्र ग्रहण पड़ता है। और जब आपसे पूछा जाए सूर्य ग्रहण कब पड़ता है, तो सूर्य ग्रहण तब पड़ेगा जब चंद्रमा जो है, ये चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आता है, तब सूर्य ग्रहण पड़ता है। सूर्य किसी के बीच में नहीं आता है, इतना याद रखिए, सूर्य किसी के बीच में नहीं आता, ठीक है। आता है तो पृथ्वी सूर्य बीच में आ जाता है तो चंद्र ग्रहण पड़ जाता है, और चंद्रमा बीच में आ जाता है तो सूर्य ग्रहण पड़ जाता है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, पहला इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे इसका, अभी देखेंगे अपन इसके बाद में कुछ दिन थोड़ा सा इसके practice set कंप्लीट हो जाए, इसके बाद में अपन एनसीईआरटी की जो क्लास सिक्स से लेकर के आठ नौ दस तक की जो विज्ञान है, साइंस है, वो कंप्लीट करेंगे अपन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवां क्वेश्चन, ध्रुव तारा सभी मौसमों में स्थिर दिखाई देता है क्योंकि जो ध्रुव तारा है वो एक जगह स्थिर दिखाई दे, आप जब भी देखते हैं तो वो हमेशा स्थिर दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? ध्रुव तारा अपने अक्ष पर घूर्णन नहीं करता। ध्रुव तारा भूमध्य रेखा की अक्ष पर स्थिर होता है। ध्रुव तारा पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव की अक्ष के ऊपर होता है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ध्रुव तारा सभी मौसमों में क्या होता है, स्थिर दिखाई देता है। उसकी वजह है, उसकी जो वजह है वो वजह यह है कि ध्रुव तारा पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव की अक्ष के ऊपर होता है। जैसे कि यदि उत्तरी ध्रुव जो है, ये इधर उत्तरी ध्रुव है तो इसके अक्ष पर ये होता है, इसलिए हमेशा क्या है, स्थायी दिखाई देता है। क्योंकि पृथ्वी का जो घूर्णन काल ऐसा होता है, जो पृथ्वी पर रहेंगे वो चाहे जहाँ पर रहें तो उत्तर दिशा तो उनकी एक ही रहती है, ठीक है। तो इसलिए उसको क्या कहते हैं, स्थिर रहता है और अक्ष वो एक, एक ही स्थान पर दिखाई देता है हमेशा सभी मौसमों में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सा नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवां क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और इस प्रकार के क्वेश्चन आपको S S C, P S C, U P S C हर एक एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर जहाँ पर क्या होती है आपकी जो जो साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर पर्यावरण से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। खालिस्तान एक वलय प्रणाली में घिरा हुआ जो अंतरिक्ष में हजारों किलोमीटर तक फैली है, फैली है या फिर फैला है भी लिख सकते हैं। यहाँ पर मंगल है, शनि है, सूर्य है या फिर चंद्रमा है।
दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ उसका जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि जैसी वीडियो डलेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा, आपको वीडियो ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें। किसी प्रकार के सवाल हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स से कमेंट कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे हैं सवाल पूछते हैं, किसी किसी के जवाब दे देता हूँ। बहुत अधिक समय नहीं मिल पाया इसीलिए अभी तक वीडियो नहीं आ रहा था। अभी आपका मैथ जो है, जो MPTET के CTET के हिसाब से मैथ है वो आपका मैथ कराया जाता है। practice set होने वाले हैं। थ्योरी सेक्शन में जो आपका सिलेबस दिया था MPTET का वो मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। इसके बाद में आपको जो practice set होगा, जो कि प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो होंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो करवाऊंगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब कौन सा होगा? शनि। शनि एक ऐसा ग्रह है जो कि क्या है, वलय के आकार, उसमें वलय छल्ले होते हैं, छल्ले भी आ जाता है कि छल्ले की आकृति पाई जाती है, वलय पाए जाते हैं, तो वो कौन सा है? शनि ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तारे का वर्ण निम्न में निम्नलिखित में से किसका सूचक है? जो तारा होता है उसमें एक वर्ण होता है, वो किसका सूचक है? वजन का, दूरी का, ताप का या फिर आकार का। तो तारे का वर्ण जो है वो किस प्रकार से सूचित करता है? वो ताप का सूचक है। किस प्रकार से उसका ताप है, जैसे कि मैंने बताया है कि यदि किसी भी तारे का अत्यधिक ताप होगा तो उसका कलर कैसा होगा? तो उसका कलर कैसा होगा? नीला होगा, अधिकतम नीला होगा। यदि बहुत ही कम उसका ताप है तो कैसा होगा? पीला होगा। जो ताप के ऊपर डिपेंड करता है, काय के ऊपर? ताप के ऊपर डिपेंड करता है किसी भी तारे का वर्ण। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखिए। इसके बाद में मैंने जो भी क्वेश्चन पूछा है उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। क्वेश्चन क्या है, घटकों के बीच गुरुत्वाकर्षण द्वारा भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारों, धूल और गैस को क्या कहते हैं? घटकों के बीच गुरुत्वाकर्षण द्वारा भारी मात्रा में, थोड़ी बहुत मात्रा में, भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारों, धूल और गैस को क्या कहते हैं? गुच्छा कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं, आकाशगंगा कहते हैं या फिर सौर परिवार कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? आकाशगंगा। उसको क्या कहते हैं? आकाशगंगा कहते हैं। और जैसे कि आप देखते हैं कि आकाशगंगा के बारे में यदि बात करें तो जो गैलेक्सी है, मिल्की वे इसको कहा जाता है, उस वो आकाशगंगा है जिसमें हम सब आ जाते हैं, जिसमें मुख्य रूप से जीवन है, पृथ्वी है उसमें, ठीक है। और यदि आप देखेंगे कि यदि कोई तारा लाल रंग का दिखाई देता है तो उसका तापमान लगभग कितना होगा? थ्री थाउजेंड के थ्री थाउजेंड केल्विन से अधिक होगा। जब उसका क्या रंग कैसा हो जाएगा, किसी भी तारे का यदि तापमान कैसा होगा, तीन सौ तीन तीन हज़ार केल्विन के ऊपर होगा, तब उसका कलर कैसा दिखाई देगा, लाल दिखाई देगा, कोई सा भी तारा हो, ठीक है। तो इस प्रकार से पंद्रह क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दें, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए, और जो क्वेश्चन पूछा गया उसका जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।